नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल न्यूज़ 24 आरजे हिंदी में। आज का वीडियो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव को लेकर। जैसा कि आप सभी को पता है, साढ़े चार हज़ार ग्राम पंचायतों के चुनाव रह गए हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, क्योंकि आपको पता है साढ़े चार हज़ार ग्राम पंचायतों के चुनाव रह गए हैं, जो चौथा चरण था, लेकिन तीन चरण के चुनाव पहले ही पूरे हो चुके हैं और चौथा चरण ग्राम पंचायत पुनर्गठन को लेकर याचिका लगाए जाने के कारण स्थगित कर दिए गए थे। मगर दोस्तों, अब चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, जैसा कि पता है, हाल ही में जल्द से जल्द लॉटरी की अपडेट मिल जाएगी। बताया जा रहा है कि 17 फरवरी को लॉटरी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। दोबारा लॉटरी निकल निकलेगी या नहीं, अब आता है दोस्तों चुनाव कितने चरणों में होंगे। चुनाव है वो आपके दो चरणों में होंगे। पहला जो चरण है वो उन्नीस तारीख को होगा और दूसरे चरण की अपडेट आपको जल्द ही मिल जाएगी। सबसे बड़ी बात है कि जिसके भी पंचायतों की बची हुई लॉटरियां उनकी प्रक्रिया चल रही है। यदि दोस्तों निर्वाचन आयोग राज्य सरकार के पास ये पहुंच चुका है, क्योंकि हाईकोर्ट ने बिल्कुल साफ कह दिया है, क्योंकि दोस्तों जो दीनदयाल जो यह व्यक्ति था जिसने ये याचिका लगाई थी, वो मामला अब राज्य सरकार से निर्वाचन आयोग में गया है। उसके बाद ये पूरा होगा कि निर्वाचन आयोग तय करेगा कि लॉटरी निकाले या नहीं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का पहले ही मामला आ चुका था। उन्होंने कहा था कि जो 15 दिसंबर पहले के जो हैं उनकी लॉटरी निकाली नहीं जाए और जो बाद में है वो उनकी लॉटरी निकाली जाए। पहला चरण है वह उन्नीस अप्रैल को होगा और दूसरी चरण की अपडेट आपको जल्द मिल जाएगी। धन्यवाद।